khabar365news, आपकी खबर आप तक, 365 दिन आपके साथ।
रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड के करमा परियोजना में करमा रतवे लोकल सेल समिति के द्वारा आमसभा की गई, जिसमें इओक्शन एवं लोकल सेल चालू करने को लेकर एक स्वर में कहा, क्षेत्र में एक छटाक कोयला भी बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। झारखंड सरकार के पूर्व मध्य निषेध मंत्री सह मांडू विधायक जयप्रकाश भाई पटेल ने कही। मांडू क्षेत्र के करमा परियोजना में विशाल आमसभा को संबोधित कर रहे थे। संबोधन के दौरान कहा कि भाजपा नीति सरकार सिर्फ पूंजीपतियों की सरकार है। राज्य और केंद्र सरकार की नीतियों से आदिवासी मूलवासी ठगे जा रहे हैं। सीसीएल प्रबंधन इओक्शन के तहत लोकल सेल के लिए कोयला उपलब्ध नहीं कराती है, तब तक परियोजना से ट्रांसपोर्टिंग कार्य ठप रहेगा। लोगों से कहा, अपनी चट्टानी एकता को दिखाते हुए आंदोलन को जारी रखें जब तक सीसीएल इओक्शन चालू करने को मजबूर नहीं हो जाती। मौके पर रामचंद्र वर्मा, राजकुमार महतो, मोहनलाल महतो, राजनाथ महतो, वार्ड पार्षद अर्जुन यादव, बालेश्वर महतो, पुनीत करमाली, अतहर अंसारी, बहादुर यादव, प्रेमचंद मुंडा, बसंत महतो, मुगल चंद पटेल, शमीम अंसारी, रतन यादव एवं क्षेत्र के रैयत ग्रामीण मौजूद थे। सभा की अध्यक्षता लोकल सेल अध्यक्ष रामेश्वर महतो, संचालन सचिव खागेश्वर महतो, धन्यवाद ज्ञापन रतवे के नव निर्वाचित मुखिया रामेश्वर महतो ने की। khabar365news के लिए रामगढ़ से हीरा सिंह की रिपोर्ट।
बात को बार बार दोहराने की आवश्यकता, जाते रहने की जरूरत है। जिस तरह से आप लोगों ने आज।
4-5 महीना से इस कोलवरी में इओक्शन के माध्यम से रोड सेल में कोयला नहीं मिल रहा है, जिसके कारण आज हम लोग समस्त यहाँ के मजदूर से लेकर प्रभावित विस्थापित जितने लीडर हैं, यहाँ तक कि जो नौजवान पढ़े लिखे नौजवान जो इओक्शन के माध्यम से कोयला बीट करके अपने 2-4 पैसा कमाते थे, जीविका चलाते थे, सभी पूरे एरिया के लोग यहाँ पर हम लोग जुटे और हम लोग का एक ही मांग है कि इओक्शन के माध्यम से जल्द से जल्द रोड सेल में कोयला उपलब्ध कराया जाए, ताकि यहाँ पर मजदूर और आसपास के छोटे मोटे व्यापारी से लेकर गाड़ी ओनर सभी सुखी संपन्न अपना जीवन को व्यतीत कर सके।
अगर ये ऑक्शन चालू नहीं करती है प्रबंधन तो ऐसी परिस्थिति में आप लोग क्या करेंगे?
हम लोग का आंदोलन जारी है। हम लोग ने पहले ही कहा है कि जब तक इओक्शन के माध्यम से आप यहाँ कोयला नहीं चालू करते हैं, देना चालू नहीं करते रोड सेल के माध्यम से, तब तक यहाँ से एक भी कोयला हम लोग बाहर जाने नहीं देंगे।